हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सब लोग। दोस्तों मैं विशाल आप सबका स्वागत करता हूं आप ही के चैनल में। उम्मीद है आप लोगों को वीडियोस पसंद आ रही होंगी। पसंद आ रही हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा और बेल आइकन को दबाना ना भूलें, ताकि आपको हमारे चैनल से नोटिफिकेशन मिल जाया करे जब भी हम कोई नई वीडियो बनाया करें। तो दोस्तों आज की जो ऐप है बहुत amazing होने वाली है। आज की इस ऐप के लिंक मैं आपको वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन में प्रोवाइड कराऊंगा, वहाँ से जाके आप इस ऐप को यूज़ कर सकते हैं। बहुत अच्छी ऐप है, बहुत इंटरेस्टिंग है। क्यों है मैं आपको बताता हूँ। दोस्तों इस ऐप की मदद से आप जिस भी wifi से कनेक्टेड हैं उसका WiFi password आप change कर सकते हैं। अब दोस्तों कैसे change कर सकते हैं, मैं एक एग्जांपल ले लेता हूँ। आप सपोज़ किसी अपने दोस्त के wifi से कनेक्टेड हैं और आप चाहते हैं उसके wifi का password change करना, उसके साथ प्रैंक करना, या फिर किसी इमरजेंसी की वजह से आपको वो change करना पड़ जाता है, तो आप कैसे change कर सकते हैं मैं आपको बताता हूँ। सिंपल स्टेप्स हैं। ओके दोस्तों, सबसे पहले आपको एक एप्लीकेशन इंस्टॉल करनी है जिसके लिंक मैं आपको वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन में प्रोवाइड करा दूंगा। ओके दोस्तों, तो सबसे पहले इस ऐप को आपको इंस्टॉल कर लेना है और इस ऐप को खोल लेना है। लेकिन इसके लिए आपको सबसे ज़रूरी है wifi, उस wifi से कनेक्ट होना। ओके दोस्तों, तो देखिए मैं अपने जिसका नाम है विकीपीडिया। ओके दोस्तों, अब जैसे ही मैं इससे कनेक्ट हो जाऊंगा ये सारी लेयर्स यहाँ पे आ जाएंगी, जैसे कि आईपी क्या है, गेटवे क्या है, D N S one, D N S two, net mask वगैरह वगैरह। ओके दोस्तों, इसके अलावा एक और चीज़ आएगी जो बताएगी router एडमिन की सारी डिटेल, यानी कि क्या आईपी है, क्या यूज़र नेम है, क्या password है। router एडमिन क्या है दोस्तों, इस सबको पूरी तरीके से एक तरीके से दोस्तों हर चीज़ के लिए एक एडमिन होता है, यानी कि सब कैटेगरी के लिए एक बड़ी कैटेगरी होती है, वैसे ही हर चीज़ के लिए ये मल्टीपल wifi होते हैं उनके लिए एक एडमिन होता है। ओके दोस्तों, तो अगर आपने ये एडमिन हैक कर लिया तो आप किसी का भी password ईजीली change कर सकते हैं। ओके दोस्तों, और उसका password ही आप पता कर सकते हैं। अब तो देखिए दोस्तों, आप इस wifi से कनेक्टेड हैं, आपको इसका एडमिन पता चल चुका है। तो अब क्या करेंगे, अब आपको ये आईपी खोलनी है जो यहाँ पे गिवन है one ninety two one sixty eight one one. Okay दोस्तों, चलिए मैं एक काम करता हूँ, क्रोम पे जाता हूँ। क्रोम पे जाने के बाद अब मुझे क्या करना है दोस्तों, यहाँ पे ये आईपी मुझे डालनी है। ओके दोस्तों, मैं डाल लेता हूँ दोस्तों वन नाइन्टी टू वन सिक्सटी, देखिए जो, जो कि ऑलरेडी आ चुकी है। मैंने ये आईपी खोली दोस्तों। अब ये पूछेगा मेरे से यूज़र नेम password जो ऑलरेडी मैंने सेव किया हुआ है। मैं साइन इन कर लूँगा। साइन इन करने के बाद ये मुझे बता देगा, एडमिन के पूरे पैनल पे मुझे एंटर करा देगा। ओके दोस्तों, यहाँ पे आप और भी बहुत सारी डिटेल जान सकते हैं। ओके दोस्तों, इस एडमिन डिटेल से रिलेटेड, यानी कि इस wifi से रिलेटेड, जैसे कि नेम इसका क्या है, विकीपीडिया, जैसा कि मैंने आपको बताया था wifi का। ओके दोस्तों, और इसका चैनल क्या है, चैनल विथ क्या है, ऑटोमेटिक है, मोड क्या है, सारी चीज़ें आप देख सकते हैं यहाँ पे। ओके दोस्तों, अब बात करते हैं, यहाँ पे सारी सेटिंग आपको देखने को मिल जाती हैं, जैसे कि quick setup, W P S, network, wireless. Wireless वही चीज़ है जहाँ पे जाके हम इसका WiFi password change करने वाले हैं। वायरलेस में जाने के बाद आपको क्या करना है, वायरलेस सिक्योरिटी पे आ जाना है और आपका काम हो जाएगा। यहाँ पे जाके आप बहुत सारी सिक्योरिटी को डिसेबल कर सकते हैं, डिसेबल सिक्योरिटी अगर आप करना चाहते हैं तो। इसके अलावा यहाँ पे सबसे नीचे आके आपको एक चीज़ दिखेगी जिसे बोलते हैं पी एस के password. पी एस के password यानी कि 502 बैड गेटवे, ये मेरा password मैंने सेट किया हुआ अपने wifi का, तो आप इसे यूज़ कर सकते हैं और आप इसे change कर सकते हैं। तो है ना amazing दोस्तों, आप किसी का WiFi password change कर सकते हैं ईजीली, कितना amazing है। तो ये ऐप बहुत मदद करेगी आपका WiFi password change करने में। इसके अलावा इसके बहुत सारे प्लस पॉइंट ये है कि आप इजीली बहुत सारी डिटेल यहाँ पे जान सकते हैं। ओके दोस्तों, जैसे कि देख सकते हैं कि वर्जन क्या है, एनक्रिप्शन क्या है, ए से लेके जेड तक बहुत कुछ। ओके दोस्तों, तो इस ऐप को ज़रूर यूज़ कीजिएगा आप। मैं लिंक आपको वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन में प्रोवाइड करा दूंगा, वहाँ से जाके आप इस ऐप को यूज़ कर सकते हैं। ओके दोस्तों, तो उम्मीद है समझ में आई होगी ये ऐप आपको किस तरीके से यूज़ करनी है, क्योंकि amazing ऐप है, यूज़ करना ज़रूर है आपको। आप यूज़ कर सकते हैं। वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन में मैं लिंक आपको प्रोवाइड करा दूंगा, वहाँ से जाके आप इस ऐप को इंस्टॉल कर सकते हैं और यूज़ कर सकते हैं। यूज़ मैं आपको बता चुका हूँ। अगर इनकेस आपको कोई दिक्कत आती है तो आप मुझे comment बॉक्स में comment कीजिएगा, मैं आपकी हेल्प ज़रूर करूँगा। तो उम्मीद है दोस्तों ये वीडियो आपको ज़रूर पसंद आई होगी। पसंद आई हो तो लाइक ज़रूर करनी है वीडियो, और चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी नहीं भूलना, और बेल आइकन को भी दबा देना ताकि आपको हमारे चैनल से नोटिफिकेशन मिल जाया करे जब भी हम कोई नई वीडियो बनाया करें। तो दोस्तों बहुत मेहनत लगती है वीडियो बनाने में, प्लीज़ सब्सक्राइब कर लेना। ओके दोस्तों, बहुत जल्द मिलेंगे हम आपको नेक्स्ट वीडियो में ऐसी ही amazing ऐप के साथ। तब तक के लिए बाय दोस्तों।